जय हिंद दोस्तों, स्वागत है हमारे चैनल सक्सेस Competitive Quiz के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। तो आज हम बात करेंगे बिहार एसएससी के Practice Set 18 के बारे में। ऑलरेडी मैं एक से लेकर सत्रह तक Practice Set पहले भी कंडक्ट करा चुका हूँ। तो अभी तक आपने अगर वीडियो को नहीं देखा तो जाकर आप वीडियो को देख लीजिएगा, चैनल पर विजिट करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मैक्सिमम जितना शेयर कर सकते हो तो उतना शेयर कर दीजिएगा, क्योंकि देखिए आगे आपका जो सेट आने वाला है वो एसएससी जीडी का भी सेट आने वाला है, ठीक है। एसएससी जीडी का भी सेट आने वाला है, तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रखिएगा और वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, ठीक है। तो फिलहाल हम लोग बढ़ते हैं आगे। देखिए यहाँ पर पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है, ठीक है। तो ये बिहार एसएससी के लिए Practice Set है अठारह नंबर, ठीक है। तो यहाँ पर पहला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित स्थलों में कौन सा मेसोलिथिक काल में जानवरों के प्रभुत्व का साक्ष्य प्रदान करता है, तो वो कौन सा स्थल है बताना है कि कौन सा स्थल होगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा <coughs> सी, बगोर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आगे बढ़ते हैं। दो नंबर में कह रहा है यहाँ पर, दो नंबर ध्यान दीजिएगा, निम्नलिखित में से किस भाषा को सिंधु घाटी सभ्यता की भाषा के रूप में पहचाना गया। मतलब सिंधु घाटी सभ्यता में कौन सा भाषा बोला जाता था, तो वो बताना है कि दो का राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो दो का हो जाएगा एक, द्रविड़ हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, जैन पाठ जिसमें तीर्थंकरों के जीवनी शामिल है के रूप में जाना जाता है, तो वो कौन सा है वो बताना है, जिसमें जैन तीर्थंकरों के बारे में लिखा गया है, उनके जीवनी के बारे में लिखा गया है। तो तीन का राइट आंसर डी हो जाएगा <coughs> कल्पसूत्र। चार नंबर में कह रहा है कि निम्नलिखित में कौन सा अधिकारी मौर्य प्रशासन का हिस्सा नहीं था, तो बताइएगा चार का क्या हो जाएगा, तो चार का डी नंबर हो जाएगा, अग्रहारिका नहीं था, बाकी युक्ता, प्रदेशिका और राजुका, ठीक है। तो ये सारा कुछ होगा लेकिन अग्रहारिका नहीं होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा <coughs> बोल रहा है कि राजा विजयालय का संबंध निम्नलिखित में से किस राजवंश से है, तो ये तो हल्का क्वेश्चन आप बता सकते हो। तो पाँच का जो राइट आंसर होगा वो सी नंबर हो जाएगा, चोल हो जाएगा, ठीक है। सिक्स नंबर में करा निम्नलिखित में से मुगल काल में सैन्य विभाग का प्रमुख कौन होता था, तो सिक्स का राइट आंसर एक नंबर होगा, मीर बख्शी। सेवन नंबर में कह रहा है कि गुलाम वंश के किस शासक को बहाउद्दीन के नाम से जाना जाता है, <coughs> बताइए इसका कमेंट बॉक्स में आप ही बताइए कितना क्या होगा इसका राइट आंसर। सात का डी हो जाएगा, प्यास उद दीन बलबन, ठीक है। तो बलबन को ही कहा जाता है, बहाउद्दीन के नाम से जाना जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आगे बढ़ते हैं। एट नंबर कह रहा है किस वंश के सुल्तानों ने सबसे लंबे समय तक देश पर शासन किया था, ठीक है। तो आठ का जो राइट आंसर हो जाएगा वो डी नंबर हो जाएगा, तुगलक वंश ने सबसे लंबे अरसे तक शासन किया था।
नाइन नंबर में कह रहा है कि मुगल काल में वार्षिक कृषि योग्य भूमि के लिए किस शब्द का प्रयोग किया जाता है? तो नौ का जो राइट आंसर हो जाएगा, नौ का एक नंबर हो जाएगा पोलाज। नेक्स्ट, कादम्बरी के लेखक कौन है ये बताना है कि कादम्बरी के लेखक कौन है। तो बताइएगा कादम्बरी के लेखक कौन है। तो, तो हल्का क्वेश्चन है, तो दस का जो राइट आंसर डी नंबर हो जाएगा वान भट्ट। ठीक है, नेक्स्ट ग्यारह नंबर पर आते हैं। ग्यारह नंबर में कह रहा है कि मराठा सेना प्रणाली के शाही घुड़सवार सेना के लिए कौन से शब्द का उपयोग किया गया है? मतलब मराठा सेना में जो शाही घुड़सवार जो होते थे, ठीक है, तो उनके लिए कौन से शब्द का यूज किया जाता है? तो ग्यारह का राइट आंसर जो हो जाएगा सी हो जाएगा, बी बार गिर्स। ठीक है, बारह नंबर में कह रहा है कि दिल्ली के सुल्तानों द्वारा निर्मित पहली मस्जिद का नाम बताइए। तो बारह का राइट आंसर सी हो जाएगा कुब्बत उल इस्लाम। तेरह नंबर में कह रहा है कि प्रसिद्ध मुगल चित्र जिसमें जहांगीर को साफाविद राजा शाह अब्बास को गले लगाते हुए दर्शाया गया है, निम्नलिखित मुगल चित्रकारों में कौन से चित्रकार द्वारा इसे चित्रित किया गया है, मतलब बनाया गया है? तो बताइएगा तेरह का राइट आंसर क्या होगा? तो तेरह का दो नंबर हो जाएगा अबुल हसन ने बनाया था। ठीक है, मतलब जहांगीर साबा साफाविद राजा शाह के अब्बास को गले लग, गले लगाते हुए दर्शाया गया था किस चित्र में? तो ये जो चित्र बनाया गया था उस किसके द्वारा बनाया गया था? तो अबुल हसन के द्वारा बनाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन चौदह नंबर में कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा युग में गलत है? तो राइट आंसर हो जाएगा चौदह का सी नंबर। ठीक है, मीमांसा शंकराचार्य से नहीं है, बाकी सब ठीक है। सांख्य कपिल मुनि वैशेषिक कनाद न्याय गौतम हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पंद्रह नंबर में कह रहा है कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान दिल्ली पर कब्जा करने वाले ब्रिटिश सैन्य अधिकारी का नाम बताना है। तो पंद्रह का हो जाएगा सी नंबर जॉन निकोलसन हो जाएगा। सोलह नंबर में कह रहा अठारह सौ सत्तावन की शुरुआत में अशांति के पहले संकेत कहाँ दिखाई दिए थे? तो सोलह का एक नंबर हो जाएगा बंगाल में। सत्रह नंबर में कह रहा है कि बंगाल में एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना किसके द्वारा किया गया था? तो सत्रह का तीन नंबर हो जाएगा सर विलियम जोन्स द्वारा। और अठारह नंबर में कह रहा हरिजन सेवक संघ के संस्थापक कौन थे? तो अठारह का तीन हो जाएगा एम के गांधी, मतलब महात्मा गांधी। उन्नीस नंबर में कह रहा हुआ अधिनियम जिसने ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी से भारत में ब्रिटिश क्राउन को सत्ता स्थानांतरित की। तो बताइए उन्नीस का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो उन्नीस का एक नंबर हो जाएगा भारत सरकार अधिनियम अठारह सौ अंठावन। नेक्स्ट क्वेश्चन भारत में <coughs> भारत में सहायक गठबंधन प्रणाली की शुरुआत किसने किया था? तो 20 का राइट आंसर डी नंबर हो जाएगा, लॉर्ड वेलेजली। 21 नंबर में कह रहा है कि लॉर्ड कॉर्नवालिस का स्थायी बंदोबस्त किस वर्ष शुरू किया गया था? तो 21 का डी नंबर हो जाएगा, सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में। नेक्स्ट कह रहा है कि भारत छोड़ो आंदोलन के समय वायसराय कौन था? तो 22 का जो राइट आंसर हो जाएगा वो सी नंबर हो जाएगा, लॉर्ड लिन लिथगो। तेईस नंबर में कह रहा है कि जनजातीय विद्रोहों और उनके स्थानों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा एक गलत गलत कथन है? तो बताइएगा क्या होगा, क्या इसका आंसर होगा? तो तेईस का <clears throat> डी हो जाएगा, बाकी सब ठीक है। ठीक है, कोल विद्रोह छोटा नागपुर हो जाएगा, मुंडा विद्रोह रांची, संथाल विद्रोह राजमहल हिल्स। नेक्स्ट क्वेश्चन चौबीस नंबर में कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस नाटक में किसानों के नील विद्रोह को स्थिति को चित्रित किया गया है? तो चौबीस का एक नंबर हो जाएगा नील दर्पण। पच्चीस नंबर में कह रहा है कि रविन्द्रनाथ टैगोर ने निम्नलिखित में से किसके विरोध में अपना नाइटहुड की उपाधि त्याग किए थे? तो पच्चीस का दो हो जाएगा, <coughs> जालियांवाला बाग हो जाएगा। ठीक है, छब्बीस नंबर में कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसने वाराणसी से कवि वचन सुधा का प्रकाशन प्रकाशन शुरू किया? तो छब्बीस का एक नंबर हो जाएगा भारतेंदु हरिश्चंद्र। नेक्स्ट सत्ताईस नंबर में कह रहा है कि उन्नीस सौ पाँच में किस कांग्रेस अधिवेशन ने बंगाल के लिए स्वदेशी और बहिष्कार आंदोलन का समर्थन किया? तो उस अधिवेशन का नाम बताना है कि क्या इसका राइट आंसर होगा। तो सत्ताईस का जो राइट आंसर जो हो जाएगा वो डी नंबर हो जाएगा। तो डी नंबर में देख लीजिए कौन है, बनारस है, तो बनारस इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट को रहा हिंदी हिंदू हिंदुस्तान का नारा किसने दिया? तो अट्ठाईस का हो जाएगा सी नंबर, भारतेंदु हरिश्चंद्र। उनतीस नंबर में कह रहा है कि सशस्त्र क्रांति के आयोजन के लिए स्थापित हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन, जिसका स्थापना 1924 में हुआ था, का नाम बदलकर हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन कर दिया गया, तो उसका लीडरशिप कौन कर रहे थे, तो ये बताना है। तो उनतीस का एक नंबर हो जाएगा चंद्रशेखर आज़ाद। उसके बाद बोल रहा है कि चौरी चौरा कांड कब हुआ था? तो तीस का तीन हो जाएगा उन्नीस सौ बाईस में, ठीक है, फरवरी उन्नीस सौ बाईस। आगे कह रहा है कि गांधी इरविन समझौता पर किस वर्ष हस्ताक्षर किए गए थे? तो इकतीस का डी नंबर हो जाएगा उन्नीस सौ इकतीस। बत्तीस नंबर में कह रहा है यहाँ पर कि सिफलोर स्प्रेडिंग का सिद्धांत किसने दिया? तो बत्तीस का तीन नंबर हो जाएगा हैरी हैस।
नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि विश्व में कच्चे इस्पात का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन है? तो तैंतीस का दो नंबर हो जाएगा चीन। चौंतीस नंबर में आ जाइए, चौंतीस नंबर में कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा देश विश्व में कॉफ़ी का सबसे बड़ा उत्पादक है? तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो चौंतीस का दो नंबर हो जाएगा ब्राज़ील। पैंतीस नंबर में कह रहा है कि निम्नलिखित में कौन ब्लॉक पर्वत का उदाहरण है? तो पैंतीस का जो राइट आंसर हो जाएगा वो एक नंबर हो जाएगा बोस गैस, ठीक है, बलित नहीं बल्कि ब्लॉक पर्वत लिखा हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन छत्तीस नंबर में कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय राज्य भूटान के साथ अपनी सीमा साझा करता है? तो छत्तीस का जो राइट आंसर हो जाएगा वो डी नंबर हो जाएगा पश्चिम बंगाल, ठीक है। सैंतीस नंबर में लंदन किस शहर के किना लंदन शहर किस नदी के किनारे बसा हुआ है? तो सैंतीस का तीन नंबर हो जाएगा टेम्स हो जाएगा, वो थेम्स लिखा हुआ है, सुधार लीजिएगा, टेम्स हो जाएगा। अड़तीस नंबर में करा कि निम्नलिखित में कौन सी नदी शिपकिला दर्रे से होकर गुजरती है? तो अड़तीस का एक नंबर हो जाएगा सतलज नदी। उनचालीस में कह रहा है कि दक्षिणतम हिमालय को किस रूप में जाना जाता है? तो उनचालीस का एक नंबर हो जाएगा शिवालिक। नेक्स्ट क्वेश्चन चालीस नंबर में कह रहा है कि गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा मुख्य रूप से किस प्रकार के वन से आच्छादित है? तो चालीस का हो जाएगा दो नंबर सदाबहार वन। इकतालीस नंबर में कह रहा है कि भारत के प्रमुख चावल उत्पादक राज्यों का चयन कीजिए, कौन कौन है? तो इकतालीस का जो हो जाएगा, इकतालीस का डी नंबर हो जाएगा, पहले पश्चिम बंगाल, उसके बाद यूपी और उसके बाद पंजाब, ठीक है। आगे कह रहा है निम्नलिखित में कौन कर्नाटक में परमाणु ऊर्जा संयंत्र है? तो <clears throat> बताइएगा बयालीस का क्या हो जाएगा राइट आंसर? बयालीस का तीन हो जाएगा कैगा। तैंतालीस नंबर में कह रहा है कि भारत के पूर्वी तट पर कौन सा बंदरगाह स्थित है? तो बताइए तैंतालीस का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तैंतालीस का हो जाएगा डी नंबर, पारादीप और हल्दिया, ठीक है, मतलब उड़ीसा में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन आइए, चौवालीस नंबर में करा कि निम्नलिखित में से किस राज्य की भारत में जनसंख्या सबसे कम है? तो चौवालीस का राइट आंसर एक नंबर हो जाएगा सिक्किम। पैंतालीस नंबर में कह रहा है कि निम्नलिखित में कौन सी लोकतंत्र की विशेषता नहीं है? तो बताइएगा कि कौन सा लोकतंत्र का विशेषता नहीं है। तो पैंतालीस का जो राइट, इधर भी देख लीजिए, इधर भी ऑप्शन दिया हुआ है।
पैंतालीस का हो जाएगा डी नंबर, ठीक है। लोकतंत्र में चुनी हुई सरकार किसी सत्ता या नियम द्वारा सीमित नहीं होता, तो यही इसका गलत आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक सौ उनचास और एक सौ पचास में निम्नलिखित में किससे संबंधित है? तो छियालीस का तीन नंबर हो जाएगा नियंत्रक और महालेखा परीक्षक, जिसे हम कैग बोलते हैं, ठीक है, कॉम्पंट्रोलर ऑडिटर जनरल, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन सैंतालीस नंबर में कह रहा है कि निम्नलिखित में किस मामले में भारत के सर्वोच्च न्यायालय ने फैसला सुनाया कि संविधान मूल संरचना को संसद द्वारा संशोधित नहीं किया जा सकता है? सैंतालीस का तीन नंबर हो जाएगा केशवानंद भारती मामला में। अड़तालीस नंबर में कह रहा है कि निम्नलिखित में कौन सा तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम जो कि उन्नीस सौ बानवे में हुआ था का अनिवार्य प्रावधान नहीं है? तो नहीं है ये पूछ रहा है, तो अड़तालीस का डी नंबर हो जाएगा, ठीक है। बाकी सब सही आंसर है, ठीक है। उनचास नंबर में आइए, राज्य में विधान परिषद को समाप्त किया जा सकता है, तो उनचास का बताइए रा, राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो उनचास का डी नंबर हो जाएगा, संसद द्वारा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आगे बढ़ते हैं। ऐसे ही क्वेश्चन, इस जो क्वेश्चन है इस पर थोड़ा सा शक है, ठीक है, आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा। पचास का <clears throat> पचास नंबर पर बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किसे सर्वोच्च न्यायालय में न्यायाधीशों को संख्या बढ़ाने की शक्ति प्राप्त है? तो ये संसद हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन इक्यावन नंबर में क्या कह रहा है, किस संविधान संशोधन अधिनियम ने दो या दो से अधिक राज्यों के लिए एक ही व्यक्ति को राज्यपाल नियुक्त करने की सुविधा प्रदान किया गया है? तो बताइए इक्यावन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इक्यावन का सी हो जाएगा, सातवां संविधान संशोधन अधिनियम। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति को संसद के दोनों सदनों के संयुक्त बैठक कब बुला, मतलब किस अनुच्छेद में ऐसा शक्ति प्रदान किया गया राष्ट्रपति को? तो बावन का तीन नंबर हो जाएगा, एक सौ आठ। तिरपन नंबर में कह रहा है कि राष्ट्रपति के कार्यकाल के लिए निम्नलिखित में कौन कौन सी योग्यता गलत सूचीबद्ध की गई है? तो गलत कौन है ये बताना है, तो तिरपन का डी नंबर हो जाएगा, ठीक है। बाकी सब सही है। वो भारत का नागरिक होना चाहिए, उसकी उम्र पैंतीस वर्ष से अधिक होना चाहिए, उसके पास लोकसभा के सदस्य के रूप में चुनाव के लिए निर्धारित योग्यता होनी चाहिए, ये सब सही है, लेकिन डी जो है वो गलत है। चौवन नंबर में आइए, चौवन नंबर में क्या कह रहा है, भारत के चुनाव आयुक्त को किसके द्वारा हटाया जा सकता है? तो चौवन का दो हो जाएगा राष्ट्रपति। पचपन पचपन नंबर में कह रहा है किस पंचवर्षीय योजना को महालनोबिस योजना के नाम से जाना जाता है? तो पचपन का दो नंबर हो जाएगा, दूसरी पंचवर्षीय योजना।
छप्पन में कह रहा है हिंदू विकास दर शब्द का अर्थ भारतीय अर्थव्यवस्था द्वारा पहली छह पंचवर्षीय योजनाओं में प्राप्त 3.7 परसेंट प्रति वर्ष की वृद्धि दर से है। वह यह शब्द किसने कहा? तो ये जो शब्द जो है हिंदू विकास दर किसने कहा था? तो छप्पन का तीन नंबर हो जाएगा राजा कृष्णा। नेक्स्ट क्वेश्चन संतावन कह रहा केंद्रीय बजट 2021-22 के अनुसार चौंसठ हज़ार एक सौ अस्सी करोड़ रुपए के परिव्यय के साथ शुरू की जाने वाली स्वास्थ्य की नई योजना कौन सी है? तो 2021-22 के अनुसार पूछ रहा है, तो बताइए संतावन का हो जाएगा एक नंबर प्रधानमंत्री आत्मनिर्भर स्वस्थ भारत योजना। अंठावन नंबर में कह रहा है इसमें कि निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में भारत में प्रत्यक्ष विदेशी निवेश के माध्यम से निजी क्षेत्र के निवेश की अनुमति है? तो अंठावन का जो राइट आंसर होगा वो तीन नंबर हो जाएगा नागरिक उड्डयन। उनसठ नंबर में कह रहा है कि सेज लिखा हुआ है, ठीक है, सेज स्पेशल इकोनॉमिक जोन जिसे हम बोलते हैं इंग्लिश में, सेज में विनिर्माण क्षेत्र में प्रत्यक्ष विदेशी निवेश के कितने प्रतिशत की अनुमति है? तो सेज वाला हम पूछ रहा है, तो बताइए उनसठ का क्या हो जाएगा? तो उनसठ का राइट राइट आंसर हो जाएगा तीन नंबर सौ परसेंट। साठ नंबर में कह रहा आर्थिक मामलों के कैबिनेट समिति द्वारा कितनी फसलों के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य <coughs> मूल्य की घोषणा की जाती है? साठ का डी बाईस, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आगे बढ़ते हैं। कह रहा औद्योगिक नीति संकल्प के अनुसार 1948 भारतीय अर्थव्यवस्था है, मतलब कैसा है तो वो बताना है। तो इकसठ का एक नंबर हो जाएगा मिश्रित अर्थव्यवस्था। बासठ नंबर थोड़ा साइंस से क्वेश्चन है, कह रहा जंतु कोशिका में कौन सा अंगक बड़े बाह्य कोशिकीय और अंतरा कोशिकीय कणों और ऑटोलिसिस को पचाने का कार्य करता है? तो बताइएगा बासठ का क्या हो जाएगा? तो बासठ का दो नंबर हो जाएगा लाइसोसोम, जिसे आत्महत्या की थैली भी कहा जाता है, याद रखिएगा, ठीक है। तिरपन नंबर में कहा कि कौन सी रक्त वाहिका ऑक्सीजन युक्त रक्त वहन करती है, मतलब शुद्ध रक्त किसके द्वारा जाता है, माने ऑक्सीजन युक्त कहने का मतलब हो गया शुद्ध रक्त। तो तिरसठ का तीन नंबर हो जाएगा प्रधान वेना कवा, ठीक है। नेक्स्ट चौंसठ नंबर में कह रहा मस्तिष्क का कौन सा भाग शरीर के मुद्रा और संतुलन को बनाए रखता है, तो यह कंट्रोल करने का काम कौन करता है बताइए। तो चौंसठ का राइट <coughs> चौंसठ का हो जाएगा तीन नंबर पक्ष मस्तिष्क। नेक्स्ट क्वेश्चन पैंसठ नंबर में कह रहा कि निम्नलिखित में किसे वृद्धि निरोधी हार्मोन कहा जाता है? तो पैंसठ का राइट आंसर एक नंबर हो जाएगा, सोमैटोस्टेटिन हो जाएगा, ठीक है, सोमैटोस्टेटिन। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में कौन विटामिन ए का अच्छा स्रोत है? तो छियासठ का एक नंबर हो जाएगा मछली का तेल। सड़सठ नंबर में कह रहा है कि कुनाउन, कुनाइन किस पौधे से प्राप्त होता है? तो ये तो आप बता सकते हो, तो सड़सठ का एक नंबर हो जाएगा तने की छाल से। नेक्स्ट करा निम्नलिखित में कौन महिला प्रजनन प्रणाली का हिस्सा नहीं है? तो अड़सठ नंबर का राइट आंसर जो हो जाएगा बताइए, अड़सठ का डी नंबर हो जाएगा अधिवृषण, क्योंकि पुरुष में पाया जाता है, बाकी सब हो जाएगा महिला का अंग है, ठीक है। आगे कह रहा एक अनुवांशिक रक्त विकार जिसमें ऑक्सीजन ले जाने वाले प्रोटीन की सामान्य से कम मात्रा शामिल होती है, तो कौन सा बीमारी हो जाता है? तो बताइएगा उनहत्तर का राइट आंसर क्या होगा? तो सिक्सटी नाइन का सी नंबर हो जाएगा थैलेसीमिया, ठीक है, क्या हो जाता है? थैलेसीमिया हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन सत्तर में कह रहा है कि निम्नलिखित में कौन सी ऊर्जा की एकमात्र इकाई नहीं है? ठीक है, मात्रक मतलब नहीं है ऊर्जा का। तो बताइए सत्तर का राइट आंसर क्या होगा? सत्तर का, सत्तर का जो राइट आंसर होगा वो तीन नंबर होगा, ठीक है, तीन नंबर आपका क्या हो जाएगा? अश्व शक्ति, मतलब ये उल-, उल्टा हो गया, जूल तो ऊर्जा का है, ठीक है, किलोवाट घंटा और एक कैलोरी है, है ना, तो कैलोरी तो आपका ऊर्जा का, तो ये दोनों ए और डी तो होगा खैर, और किलोवाट घंटा जो होता है वो शक्ति का अश्व शक्ति। अब देखिए यहाँ पर जो ऑप्शन जो है वो ई भी हो सकता है, ठीक है, तो ये आप लोगों के लिए रहा कि कमेंट बॉक्स में बताइएगा सत्तर का, ठीक है, ऐसे मेरे हिसाब से ई लग रहा है, ठीक है, ई होना चाहिए, ठीक है। फिलहाल आप लोग भी अपना प्रतिक्रिया दे सकते हो तो बताइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आगे बढ़ते हैं, फैराडे के इलेक्ट्रोलिसिस के नियम संबंधित है किससे? तो बताइएगा इकहत्तर का एक नंबर हो जाएगा समतुल्य भार से। नेक्स्ट कह रहा है कि प्रश्रव्य आवृत्ति की ध्वनि तरंग का ध्वनि तरंग हो कौन सी है? प्रश्रव्य का बताना है, तो बहत्तर का एक नंबर हो जाएगा ग्रेटर देन बीस हज़ार हर्ट्ज, बहत्तर हो गया। तिहत्तर नंबर में आ जाइए, यदि गतिमान निकाय का वेग दुगना हो जाता है, मतलब भी जो है क्या कर दिया जाए, दुगना कर दिया जाए, तो निकाय की गतिज ऊर्जा कितना बढ़ जाएगा? गतिज ऊर्जा क्या होता है? हाफ एम वी स्क्वायर होता है गतिज ऊर्जा। तो वही पूछ रहा है कि गतिज ऊर्जा कितना हो जाएगा, तो तिहत्तर का एक नंबर हो जाएगा, चार गुना बढ़ जाएगा, कितना हो जाएगा? चार गुना। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रारंभ से प्रदीप्त नलिका में उत्पन्न विकिरण है कौन सा है? तो चौहत्तर का जो राइट आंसर होगा वो दो नंबर हो जाएगा, पराबैंगनी। नेक्स्ट कह रहा है नब्बे, चालीस और एक सौ बीस मान के तीन प्रतिरोध समानांतर क्रम में जुड़े हुए हैं, तो समतुल्य प्रतिरोध बताना है कि समतुल्य प्रतिरोध क्या होगा। तो जोड़ दीजिए, ठीक है, एक बटा करके जोड़ दीजिए सबको, तो पचहत्तर का जो राइट आंसर होगा वो दो नंबर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आगे बढ़ते हैं। ओडोमीटर उपकरण का उपयोग कहाँ किया जाता है? तो छिहत्तर का तीन नंबर हो जाएगा, तय की गई दूरी हो जाएगा, ठीक है। आगे कह रहा अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने किसका खोज किया है ना, किस पर काम किया किए थे? तो बताइए सतहत्तर का राइट आंसर क्या हुआ? सतहत्तर का हो जाएगा तीन नंबर, रोग पैदा करने वाले जीवाणुओं की संस्कृति से। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है यदि एक तत्व का परमाणु के नाभिक में ग्यारह प्रोटॉन है, ठीक है, पी कितना है ग्यारह है, और न्यूट्रॉन कितना है, तो न्यूट्रॉन जो दिया हुआ वो भी बारह है, तो द्रव्यमान संख्या कितना हो जाएगा? ठीक है, तो द्रव्यमान संख्या बताना है, तो अठहत्तर का जो राइट आंसर जो होगा वो आपका सी नंबर हो जाएगा, अठहत्तर का सी देख लीजिए इस साइड में है, ठीक है, तेईस हो जाएगा, अठहत्तर का सी तेईस, ठीक है, तो जोड़ दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन का रहा, देखिए ये बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, आंसू, आंसू का पीएच मान, ठीक है, उन्यासी का बताना है कि आंसू का पीएच मान कितना होता है, तो इसका सी नंबर हो जाएगा सिक्स पॉइंट जीरो से सिक्स पॉइंट सिक्स। अच्छा, मैं आपके लिए एक होमवर्क दे रहा हूँ कि मानव शरीर का पीएच मान कितना होता है। ह्यूमन बॉडी का क्वेश्चन पूछा गया है, ह्यूमन बॉडी का पीएच मान कितना होता है ये आपको बताना है, ठीक है, कमेंट बॉक्स में बताइएगा, ये आपके लिए होमवर्क रहा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आगे बढ़ते हैं। आगे कह रहा है क्लिनिकी थर्मामीटर में प्रयुक्त द्रव कौन सा होता है, तो अस्सी का तीन नंबर हो जाएगा पारा। इक्यासी नंबर में कह रहा है कि पीतल एक मिश्र धातु, तो पीतल किसका बना होता है, तो हल्का क्वेश्चन दिया हुआ है इसमें, बताइएगा। इक्यासी का एक नंबर हो जाएगा कॉपर और जिंक हो जाएगा। पिताजी एक फॉर्मूला इसका है, ठीक है, पिताजी पी से पीतल हो गया, ता से तांबा हो गया, जा से जस्ता हो गया, ठीक है, तो आपका कौन हो जाएगा कॉपर और जिंक, इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे कह रहा है गन्ने में क्या पाया जाता है वो बताना है आपको, तो बैरासी का दो हो जाएगा ग्लूकोज और फ्रुक्टोज। कह रहा बूझा हुआ चूना क्या है, तो बताइए तिरासी का दो नंबर हो जाएगा कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। चौरासी नंबर में आते हैं कि बेंजीन में कार्बन का संकरण मतलब हाइब्रिडाइजेशन कितना होता है बेंजीन में, तो चौरासी का दो नंबर हो जाएगा एस पी टू। नेक्स्ट करा कि क्लोरीन की विरंजन क्रिया द्वारा होती, मतलब क्रिया किसके द्वारा होता है, क्लोरीन का जो विरंजन जो होता है वो किसके द्वारा होता है वो बताना है, बताइएगा इसका राइट आंसर क्या होगा, तो पचासी का डी नंबर हो जाएगा ऑक्सीकरण, जिसे हम ऑक्सीडेशन कहते हैं। छियासी नंबर में करा आवर्त सारणी के दाईं ओर के तत्व क्या कहलाते हैं, तो छियासी का डी नंबर हो जाएगा आधातु।
सतासी नंबर में कह रहा है कि निम्नलिखित में कौन सा पदार्थ वार्मिंग वार्मिंग में योगदान देता है, मतलब ग्लोबल वार्मिंग में, ठीक है, जो विश्व तापन होता है उसमें योगदान देता है। तो सतासी का जो राइट आंसर जो हो जाएगा वो ई नंबर हो जाएगा है, ठीक है। उपर्युक्त में से कोई नहीं है, उपर्युक्त में से एक से अधिक होगा। अठासी नंबर में कह रहा है कि कौन सी एजेंसी दुनिया भर में लुप्त प्राय प्रजातियों के बारे में जानकारी प्रकाशित करता है? तो बताइएगा इसका राइट आंसर क्या होगा। तो अठासी नंबर का जवाब देना, अठासी का डी नंबर हो जाएगा, International Union for Conservation of Nature, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नवासी नंबर में कह रहा है कि जून 2021 में किस राज्य ने सिंगल यूज प्लास्टिक के उत्पादन, आयात, भंडारण, संचलन और उपयोग पर बैन लगाने का फैसला किया, जिसका कचरा निपटान के लिए एक प्रमुख मुद्दा बन रहा था। तो बताइए ये कौन सा स्टेट है? नवासी का तीन नंबर हो जाएगा बिहार। बानवे में कह रहा है कि नेशनल क्लाइमेट वलनरे सॉरी वलनरे वलनरेबिलिटी निर्धारण रिपोर्ट के अनुसार बिहार के कितने प्रतिशत जिले सर्वाधिक असुरक्षित जिले के श्रेणी में आए हैं? तो नब्बे का हो जाएगा तीन नंबर, साठ परसेंट। इक्यावन नंबर में कह रहा है कि बिहार के कितने जिलों में ऑक्सीजन संयंत्र स्थापित होने जा रहा है। तो ये थोड़ा सा बिहार स्पेशल का क्वेश्चन दिया हुआ है, ठीक है, दो तीन क्वेश्चन तो आपको देखने को मिल ही जाएगा। तो बताइएगा इक्यानवे का राइट आंसर क्या होगा? इक्यानवे का एक हो जाएगा पंद्रह। आगे कह रहा है कि मार्च 2021 में बिहार में कितने किसने इथेनॉल उत्पादन संवर्धन नीति 2021 शुरू किया? बताइए। तो बानवे का दो नंबर हो जाएगा सैयद शहनवाज हुसैन। तिरानवे नंबर में कह रहा है कि बिहार में वन से घिरे राज्य का भौगोलिक क्षेत्रफल कितना प्रतिशत है? तिरानवे का तीन नंबर हो जाएगा सेवन पॉइंट सेवन सिक्स। चौरानवे नंबर में कह रहा है कि बरनाल जलाशय योजना भारत के किस राज्य से संबंधित है? तो चौरानवे का सी हो जाएगा भागलपुर, ठीक है, किस जिला देना चाहिए था, ठीक है, और राज्य पूछेगा तो बिहार हो जाएगा। पंचानवे में कह रहा है कि अबरक बिहार के निम्नलिखित में से किस जिले में पाया जाता है अबरक? तो पंचानवे का जो राइट आंसर होगा वो डी नंबर हो जाएगा भागलपुर। छियानवे नंबर में कह रहा है कि बिहार में पाँच से सात किलोमीटर चौड़ा तराई क्षेत्र विस्तृत है, तो कहाँ विस्तृत है यही आपको बताना है। तो छियानवे का हो जाएगा डी नंबर, पश्चिमी चंपारण, सीतामढ़ी, अररिया, किशनगंज, ठीक है। संतानवे नंबर में आ जाइए। संतानवे नंबर में क्या कह रहा है? संतानवे नंबर में कह रहा है कि बिहार की कौन सी नदी सोमेश्वर पहाड़ियों से निकलती है और गंडक नदी के समानांतर बहती है? तो संतानवे का एक नंबर हो जाएगा बूढ़ी गंडक। अंठानवे में आ जाइए, कह रहा है निम्नलिखित में से कौन बिहार के दक्षिण की ओर बहने वाली नदी नहीं है? तो अंठानवे का जो राइट आंसर होगा वो तीन नंबर हो जाएगा, बाकी सब दक्षिण की ओर बहता है।
निन्यानवे में कह रहा कि औरंगजेब ने किस वर्ष प्रिंस अजीम उस शान को पटना का राज्यपाल नियुक्त किया था? तो निन्यानवे का राइट आंसर जो हो जाएगा वो दो नंबर हो जाएगा सत्रह सौ तीन में, और सत्रह सौ सात में फिर औरंगजेब की मृत्यु ही हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आइए सौ नंबर, कह रहा है इसमें कि निम्नलिखित में कौन बिहार का प्रथम मुस्लिम विजेता था? तो सौ का बताइएगा राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो सौ का सी नंबर हो जाएगा बख्तियार खिलजी, ठीक है। चलिए एक सौ एक नंबर पर आते हैं। बिहार के निम्नलिखित में कौन सा जिला अंग महाजन पद का गठन करता है, मतलब उसके अंतर्गत आता है? तो बताइएगा एक सौ एक का ई नंबर हो जाएगा, ठीक है। संपूर्ण क्रांति का नारा किसने दिया था? तो एक सौ दो का डी नंबर हो जाएगा जयप्रकाश नारायण। आगे कह रहा कि मगध की प्रारंभिक राजधानी कहाँ थी? तो एक सौ तीन का दो नंबर हो जाएगा राजगृह। एक सौ चार में कह रहा कि बिहार के पटना जिले में सदाकत आश्रम की स्थापना किसने किया था? तो एक सौ चार का सी हो जाएगा मजरूल हक। एक सौ पाँच में कह रहा है कि अठारह सौ सत्तावन के महान विद्रोह के दौरान निम्नलिखित में कौन पटना का आयुक्त था? तो एक सौ पाँच का डी नंबर हो जाएगा मेजर विलियम टेलर, ठीक है। आगे कह रहा है कि बिहार विधान परिषद का गठन कब किया गया? तो एक सौ छः का दो नंबर हो जाएगा उन्नीस सौ बारह हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आगे बढ़ते हैं। कह रहा निम्नलिखित में से बिहार के प्रशासनिक प्रभाग की कौन सी जोड़ी उनके मुख्यालय के साथ गलत है? तो बताइएगा हेडक्वार्टर में कौन गलत है वो बत, आपको बताने के लिए कह रहा है। तो एक सौ सात का सी नंबर हो जाएगा, ठीक है। बाकी सब ठीक है, मगध गया है, कोसी सहरसा और तिरहुत मुजफ्फर मुजफ्फरपुर, ठीक है। तो ये हेडक्वार्टर सबका दिया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन एक सौ आठ में कह रहा है कि देखिए बिहार के बजट से संबंधित है। कह रहा राज्य बजट दो हज़ार इक्कीस बाईस के अनुसार बिहार ने अपने व्यय का कितना प्रतिशत ग्रामीण विकास पर आवंटित किए हैं, ठीक है। तो बताइएगा क्या हो जाएगा इसका, एक सौ आठ का दो नंबर हो जाएगा ग्यारह दशमलव छः परसेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन आइए, बिहार आर्थिक सर्वेक्षण दो हज़ार इक्कीस के अनुसार सकल राज्य घरेलू उत्पाद में कृषि और उसके संबंध क्षेत्र का योगदान कितना है? तो ये बताना है कि कितना योगदान है। तो एक सौ नौ का जो राइट आंसर हो जाएगा वो दो नंबर हो जाएगा अठारह दशमलव सात परसेंट। दुनिया का सबसे खुशहाल शहर कौन सा है? तो एक सौ दस का बताइएगा, एक सौ दस का क्या हो जाएगा, सी नंबर, सॉरी यहाँ पर भी देखिए, ऐसे तो आपका पेरिस होना चाहिए, ठीक है, ऑप्शन के हिसाब से पेरिस होना चाहिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, कह रहा 2020 के सभी बच्चों का टीकाकरण किससे संबंधित है? 2020 तक सभी बच्चों का टीकाकरण किससे संबंधित है, किस योजना से संबंधित है, वो बताना है। तो 111 का एक नंबर हो जाएगा मिशन इंद्रधनुष, ठीक है। कई बार योजनाओं से बहुत बार क्वेश्चन भी पूछा जाता है, तो इसे ध्यान में रखिएगा। आगे करा भारतीय थल सेना के वर्तमान प्रमुख कौन है? तो बताइएगा थल सेना का कौन है वो आपको बताना है। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो देखिए फिलहाल अभी अगर 2022 में अगर देखते हो ना, थल सेना मतलब आर्मी के लिए पूछ रहा है, तो ये तो अब बदल चुका है। तो थल सेना का जो अध्यक्ष हो जाएगा वो मनोज पांडे, ठीक है। अभी फ़िलहाल कौन है? तो अभी फ़िलहाल मनोज पांडे हैं, और ये केम में है तो ये उनतीसवां, ठीक है, 29 आप बोलिएगा। तो थल सेना तो समझ गए। और भी क्वेश्चन पूछ सकता है कि वायु सेना का अगर पूछेगा तो कौन है, बताइए वायु सेना का कौन है अभी फ़िलहाल 2022 में। तो वायु वायु सेना का अध्यक्ष अगर पूछेगा तो बी आर चौधरी, कौन हो जाएंगे? बी आर चौधरी, ठीक है। आप बी आर चौधरी का नंबर अगर पूछेगा कि कौन से नंबर के हैं तो ये सत्ताईसवां है, कौन है? 27, ठीक है। एक और क्वेश्चन पूछ सकता कि नौसेना का, तो नौसेना का फिलहाल अभी पूछेगा तो आर हरि कुमार, कौन है? आर हरि कुमार, ठीक है, आर हरि कुमार। और इनका अगर नंबरिंग पूछेगा तो ये 25 हो जाएगा, ठीक है। तो ये याद रखिएगा इसे। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। किस स्वतंत्रता सेनानी को लोकमान्य की उपाधि दिया गया है? तो बताइएगा इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? 113 का, 113 का 3 नंबर हो जाएगा बाल गंगाधर तिलक। कह रहा उस नोबेल पुरस्कार विजेता का नाम बताइए जिसे दो बार भौतिकी का नोबेल अवार्ड मिला है। तो 114 का डी नंबर हो जाएगा जॉन बार्डिन। 115 में कह रहा कि निम्नलिखित में किसने अपने पहले उपन्यास सुगी बैन के लिए बुकर पुरस्कार 2020 जीता? बताइए। 115 का हो जाएगा D number Douglas Stuart. Next question कर रहा रिडल्स इन हिंदुइज्म पुस्तक किसके द्वारा लिखा गया है? 116 का एक नंबर हो जाएगा बी आर अंबेडकर। आगे कह रहा है यहाँ पर ध्यान दीजिए, 2022 में आयोजित नौवें एशियाई मंत्री स्तरीय ऊर्जा गोलमेज सम्मेलन की मेजबानी किस देश द्वारा की जाएगी? तो 117 का सी नंबर हो जाएगा भारत। 118 नंबर में कह रहा है कि निम्नलिखित में किसने मई 2020 में आयोजित वित्तीय स्थिरता और विकास परिषद की बाईसवीं बैठक की अध्यक्षता की? बताइए 118 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? 118 का सी नंबर हो जाएगा केंद्रीय वित्त मंत्री।
119 में आइए, टेक भारत का कौन सा संस्करण हाल ही में मार्च 2021 में आयोजित किया गया था? तो ये देखिए एडिशन भी पूछता है, तो कौन सा एडिशन था? तो 119 का जो राइट आंसर जो होगा वो एक नंबर हो जाएगा, सेकंड एडिशन। 120 नंबर में आइए, ध्रुवीय जीव विज्ञान के क्षेत्र में सहयोग के लिए पृथ्वी पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय और निम्नलिखित में से किसके बीच एक एग्रीमेंट हुआ? ठीक है, किसके किसके बीच में हुआ था, बस ये पूछ रहा है। तो बताइएगा 120 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो 120 का तीन नंबर हो जाएगा, जैव प्रौद्योगिकी विभाग, ठीक है, बायोटेक्नोलॉजी डिपार्टमेंट। 121 में कह रहा किस फिल्म ने ऑक्स सॉरी ऑस्कर 2021 में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड जीता? तो 121 का राइट आंसर जो हो जाएगा वो डी नंबर हो जाएगा, Nomadland, Nomadland. Next question 122 number में कह रहा चौदह मार्च 2021 को लॉस एंजल्स में छत्तीसवां ग्रैमी पुरस्कार आयोजित किया गया था। तीन बार एल्बम ऑफ द ईयर जीतने वाली पहली महिला कलाकार कौन बनी? बताइए जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताइएगा। 122 का दो नंबर हो जाएगा टेलर स्विफ्ट। 123 नंबर में कह रहा हाल ही में किस देश के पूर्व प्रधानमंत्री को सार्वजनिक मामलों के क्षेत्र में पद्म भूषण 2021 से सम्मानित किया गया है? तो 123 का राइट आंसर जो होगा वो एक नंबर हो जाएगा, जापान। 124 नंबर में कह रहा अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय सेवा केंद्र प्राधिकरण ने निवेश निधि निधि पर विशेष विशेषज्ञ समिति का गठन किया। निम्नलिखित में कौन इस समिति के अध्यक्ष हैं? ठीक है, उस समय जब किया गया था तो अध्यक्ष पूछ रहा कि कौन थे, तो 124 का डी नंबर हो जाएगा, देख लीजिए डी इधर होगा, ठीक है, नीलेश शाह हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आगे बढ़ते हैं। आगे कह रहा है विश्व प्रवासी पक्षी दिवस 2021 का थीम बताना है कि मतलब विषय बताना है क्या है, बताइए। 125 का एक नंबर हो जाएगा, गाओ उड़ो उड़ो एक पक्षी की तरह। नेक्स्ट क्वेश्चन 126 नंबर में कह रहा है कि जुलाई 2021 में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने 6322 करोड़ रुपए के प्रोत्साहन के साथ स्पेशलिटी स्टील के लिए प्रोडक्शन लिंक इंसेंटिव योजना को मंजूरी दी है, यह कितने वर्ष की अवधि में प्रदान किया जाएगा? तो बताना है, ये टाइम के बारे में पूछ रहा है कि कितने अवधि में ये प्रदान किया जाएगा। तो 126 का राइट आंसर जो होगा वो एक नंबर, सॉरी 126 का जो होगा वो दो नंबर हो जाएगा, ठीक है, तीन। 127 में आइए, निम्नलिखित में किस समूह के वित्त मंत्रियों ने टैक्स हेवन को समाप्त करने के उद्देश्य से बहुराष्ट्रीय कंपनियों कंपनियों पर कम से कम 15% के वैश्विक कॉरपोरेट कर को मंजूरी दिया है? तो बताइएगा इसका राइट आंसर क्या होगा 127 का। तो 127 का राइट आंसर डी नंबर हो जाएगा, जी ट्वेंटी।
128 नंबर में कह रहा है कि केंद्र सरकार ने लद्दाख में केंद्रीय विश्वविद्यालय की स्थापना की मंजूरी दी है, इसका निर्माण कितने रुपये की परियोजना, माने लागत पूछ रहा है कि कितना लागत इसका है। तो 128 का डी नंबर हो जाएगा 750 करोड़। 129 में कह रहा है कि विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्रालय पूर्वोत्तर में अपनी तरह का पहला उत्कृष्टता केंद्र स्थापित करेगा, इसे लगभग कितने रुपये लागत इसमें भी पूछ रहा है। तो 129 का डी नंबर हो जाएगा 50। 130 नंबर में कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस देश ने मध्य और दक्षिण एशिया क्षेत्रीय कनेक्टिविटी नामक एक उच्च स्तरीय अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन की मेजबानी की है? तो 130 का दो नंबर हो जाएगा उज्बेकिस्तान। 131 में कह रहा है कि प्रधानमंत्री के आर्थिक सलाहकार परिषद के अध्यक्ष डॉक्टर विवेक देवरम्य ने बुजुर्ग बुजुर्गों के लिए जीवन की गुणवत्ता सूचकांक शीर्षक से रिपोर्ट जारी की है। इसमें बिहार का स्कोर बताना कि कुल स्कोर कितना था। तो 131 का दो नंबर हो जाएगा इक्यावन दशमलव आठ दो। चलिए आगे आइए। आगे कह रहा है कि बिहार के पर्यावरण मंत्री नीरज कुमार सिंह ने मैकडॉवेल गोलंबर पार्क का उद्घाटन किस शहर में किया है? तो 132 का एक नंबर हो जाएगा पटना। 133 नंबर में आइए। 133 नंबर में कह रहा है कि देश में राष्ट्रपति महात्मा, देश में राष्ट्रपिता लिखना चाहिए, महात्मा गांधी को समर्पित, ठीक है, बापू टावर का निर्माण बिहार के किस जिले में कराया जा रहा है? राष्ट्रपिता राष्ट्रपिता लिखना चाहिए, ठीक है। तो बिहार के किस जिले में कराया जा रहा है तो ये बताना है। तो 133 का राइट आंसर जो हो जाएगा वो एक नंबर हो जाएगा पटना में। चलिए 134 नंबर में आते हैं। करा राष्ट्रीय संपार्श्विक प्रबंधन सेवा लिमिटेड ने बिहार के किन दो जिलों में भारत के पहले चावल के साइलो गोदाम के निर्माण के लिए पायलट परियोजना शुरू किया है? तो बताइएगा 134 का दो नंबर हो जाएगा कैमूर और बक्सर। 135 में करा कि भारतीय वायुसेना के हेलीकॉप्टर चिनुक में आई तकनीकी खराबी के बाद बक्सर में इमरजेंसी लैंडिंग कराई गई। इसे पहली बार भारतीय वायुसेना में किस वर्ष शामिल किया गया था? तो 135 का तीन नंबर हो जाएगा 2019। 136 नंबर में करा कि नेशनल मोनोटाइजेशन पाइपलाइन के तहत बिहार के किस एयरपोर्ट को साल 2023 में निजी हाथों में सौंप दिया जाएगा? तो 136 का हो जाएगा D number Jayaprakash Narayan airport Patna.
एक सौ सैंतीस में कह रहा है कि भारत माला टू के तहत बिहार में पहली बार एक्सेस रिस्ट्रिक्टेड एक्सप्रेस वे का निर्माण पटना से किस शहर के बीच किया जाएगा? तो एक सौ सैंतीस का तीन नंबर हो जाएगा कोलकाता। एक सौ अड़तीस में, एक सौ अड़तीस में कह रहा है कि बिहार के बहत्तर हज़ार प्रारंभिक विद्यालयों में मध्याह्न भोजन से शिक्षकों को अलग करके इसकी जिम्मेदारी किस, किसे देने का निर्णय लिया गया है? तो एक सौ अड़तीस का जो हो जाएगा, एक सौ अड़तीस का तीन नंबर हो जाएगा अक्षय पात्र फाउंडेशन। एक सौ उनचालीस में कह रहा है कि राज्य सरकार ने किस ब्रांड के नाम के तहत बिहार के सब्जी को बढ़ावा देने की घोषणा किया है? तो एक सौ उनचालीस का राइट आंसर क्या होगा? तो एक सौ उनचालीस का तीन नंबर हो जाएगा तरकारी। आगे कह रहा है ई रिक्शा के माध्यम से सब्जियों का विपणन कराने की सेवा तरकारी एक्सप्रेस का शुभारंभ बिहार के किस शहर से की गई है? अच्छा क्वेश्चन है ये, बताएगा। एक सौ चालीस का राइट आंसर क्या होगा? एक सौ चालीस का दो नंबर हो जाएगा पटना। ठीक है, अब ये मैथ है तो मैथ में आंसर बता बता देता हूँ। ठीक है, सॉल्यूशन आप करिएगा। ठीक है, मैं फिलहाल यहाँ पर आंसर बता देता हूँ, वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा। तो एक सौ इकतालीस का है, ठीक है, एक सौ इकतालीस का सी नंबर हो जाएगा। ठीक है, एक सौ बयालीस में आइए, एक सौ बयालीस का तीन नंबर हो जाएगा दस मिनट। एक सौ तैंतालीस में एक सौ तैंतालीस का दो नंबर देखिएगा सॉल्यूशन करके। ठीक है, एक सौ चौवालीस, एक सौ चौवालीस का डी नंबर हो जाएगा। मैं यहाँ पर आंसर टिक कर देता हूँ, ठीक है, बना कर देखिएगा। एक सौ चौवालीस में आ जाइए, एक सौ चौवालीस का डी नंबर हो जाएगा अस्सी। एक सौ पैंतालीस, एक सौ पैंतालीस का देख लीजिए, एक सौ पैंतालीस का दो नंबर हो जाएगा एक सौ छियालीस नंबर। तो एक सौ छियालीस का जो हो जाएगा वो दो नंबर हो जाएगा। एक सौ सैंतालीस पर आइए, तो एक सौ सैंतालीस का आपका एक नंबर हो जाएगा छब्बीस हज़ार दो सौ पचास। चलिए नेक्स्ट अब आगे आ जाते हैं। आगे आपका है एक सौ अड़तालीस, तो एक सौ अड़तालीस का जो हो जाएगा वो एक नंबर हो जाएगा और एक सौ उनचास का तीन नंबर हो जाएगा और लास्ट आपका एक सौ पचास है, तो एक सौ पचास का जो राइट आंसर होगा वो दो नंबर हो जाएगा। ठीक है, तो ये रहा पूरा ओवरऑल सॉल्यूशन, ठीक है। तो बाकी आप बताइएगा कितना नंबर आपका ऑब्टेंड हो रहा है, खासकर जीके के ब्रांच में। बाकी मैथ आप सॉल्यूशन करके देख लीजिएगा। और अगर कुछ दिक्कत है तो कमेंट बॉक्स में बताइएगा, कुछ क्वेरी वगैरह है तो कमेंट बॉक्स में बताइएगा। इसी तरह से आपको बिहार एसएससी का लगातार Practice Set मिलते रहेगा और ये जब तक एग्जाम नहीं हो जाता तब तक आपको Practice Set मिलता ही रहेगा। तो लगातार वीडियो पर बने रहे, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, मैक्सिमम जितना आप शेयर कर सकते हो उतना शेयर कर दीजिएगा ताकि और भी हम अच्छे अच्छे सेट ला सकें, ठीक है। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।